नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे मनुष्य द्वारा लिए गए निर्णयों के बारे में। मनुष्य जैसे ही इस धरती पर सांस लेता है, उसका कर्म से परिचय हो जाता है और इन कर्मों को मनुष्य के द्वारा जो रूप दिया जाता है, मतलब जब भी वह कोई काम करता है, वे आधारित होते हैं मनुष्य द्वारा लिए गए निर्णयों। यह निर्णय न केवल उसके जीवन को, बल्कि उसके परिवार को, उसकी आने वाली पीढ़ी को, सारे समाज को व आने वाले पूरे के पूरे समय को प्रभावित करने की क्षमता रखते हैं। इसलिए निर्णय करते समय सही मानसिक स्थिति का होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा निर्णयों को सोच समझकर और समझदारी से किया जाना भी बहुत ज़रूरी है। जल्दबाजी में किए गए निर्णय अक्सर गलत होते हैं। इस बात को मैं एक सामान्य सी दिखने वाली घटना से समझाती हूँ। एक बार एक पिता अपनी बच्ची को टहलाने के लिए पार्क में ले जाता है। जब वे दोनों पार्क में टहल रहे थे तो सामने से एक फल वाला गुजरा। उसकी टोकरी में रखे रखे लाल लाल सेबों को देखकर बच्ची के मन में सेब खाने की इच्छा हुई और वो अपने पिता से जिद करने लगी कि वे उन्हें, वे उसे कुछ सेब खरीद कर दे दें। उस समय उसके पिता इतने पैसे लेकर नहीं चले थे। उसकी बात सुनकर वो असमंजस में पड़ गए। फिर भी और अधिक जेबें टटोलने पर उन्होंने पाया कि कुछ पैसे उनकी जेब में फिर भी पड़े हैं। उन पैसों से उन्होंने अपनी बच्ची को दो सेब खरीद कर दे दिए। उस बच्ची ने अपने दोनों हाथों में दो सेब पकड़ लिए। जब वह फल वाला चला गया तो उस बच्ची के पिता ने उस बच्ची से कहा कि वह सेब का कुछ हिस्सा उन्हें भी चखा दे। जब उन उसके पिता ने ऐसा कहा तो उस बच्ची ने जल्दी जल्दी से दोनों सेब में से कुछ हिस्सा खा लिया। देखकर उसके पिता बहुत ही मायूस हो गए। उन्होंने मन ही मन सोचा कि मेरी बेटी इतनी लालची कैसे हो गई, शायद मेरे ही पालन पोषण में कोई कमी रह गई है। फिर उन्होंने सोचा यह बच्ची का बचपना है, चलो कोई बात नहीं। थोड़ी देर में बच्ची बोली, पापा ये सेब खा लो, ये अधिक मीठा है। वास्तव में वह अपने पिता को अधिक मीठा सेब देना चाहती थी, इसलिए दोनों सेबों को चखकर देख रही थी। उसके पिता को जल्दबाजी में लिए गए अपने निर्णय पर बहुत अफसोस हुआ। तो देखा आप सबने, जल्दबाजी में किए गए निर्णय अक्सर गलत साबित होते हैं। केवल अपने मन के सं, को संतुष्ट करने के लिहाज से लिए जाते हैं, जैसे अपने लालच को पूरा करने के लिए किसी से बदला, क्रोध के वशीभूत होकर, मतलब अपने छोटे-छोटे सुखों की खातिर लिए जाते हैं। कुछ निर्णय अधर्म की राह पर चलकर भी लिए जाते हैं, किंतु निर्णय लेते समय मनुष्य ये नहीं सोचता कि उसके द्वारा किया गया आ, आज किया गया छोटा सा निर्णय भी उसके पूरे के पूरे भविष्य को बदल देगा। ज्यादा दूर न जाकर यदि हम जरा गौर करें तो पाएंगे कि जो निर्णय लालच में आकर लिए जाते हैं वो क्या सारे समाज की भलाई कर पाएंगे, या यदि हम गलत मनोदशा में हुए तो क्या हमारा दिमाग ठीक काम करेगा।
जो निर्णय अधर्म की राह पर चलकर लिए जाते हैं, वो भी क्षणिक सुख ही दे सकते हैं। यदि हम इतिहास को टटोलें तो पता चलेगा कि आज हम जिस भी परिस्थिति में हैं, चाहे वह अच्छी हो या बुरी हो, उसकी जड़ें सदा इतिहास में ही रहती हैं। इसलिए भी इतिहास का सम्मान करना चाहिए। यदि हम पुरातन काल को देखें तो मत्स्यकन्या सत्यवती के मन में जन्मी एक महत्वाकांक्षा ने महाभारत के बीज को तो तभी बो दिया था। ये गलत निर्णय लेते समय क्या उन, उसे पता था कि एक दिन यही बीज बढ़कर वृक्ष बन जाएगा? निर्णय चाहे जानकर लिया गया हो या अनजाने में, वो तो आपके भविष्य का ताना बाना बुन ही देते हैं। द्रौपदी के साथ हुई नाइंसाफी ने कलयुग की पहली झलक दे दी थी। कुछ समय पहले की बात करें तो मजबूरी में लिए गए भारत पाक विभाजन के एक निर्णय ने भारत पाक के आज के संबंधों को तय कर दिया था। यह तो तय है कि इंसान को जाने अनजाने अपने जीवन में निर्णय लेने ही पड़ते हैं। इसके लिए इंसान के दिमाग को इतना परिपक्व होना चाहिए कि वह सही निर्णय ले सके। यह सब सुशिक्षा और अच्छे संस्कारों आदि के माध्यम से हो सकता है। अपना भविष्य हमें स्वयं ही बनाना पड़ता है और अपने सुखद भविष्य के लिए हम ज़्यादा कुछ नहीं तो कोशिश तो कर ही सकते हैं। इसलिए कोई भी निर्णय लेने से पूर्व विचार अवश्य कर लें। दोस्तों, यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक, शेयर और कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकॉन है उसे दबाना ना भूलें, जिससे मेरे चैनल के सभी अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें। Thank you.